नमस्कार, आप देख रहे हैं अलौकिक भारत न्यूज नेटवर्क, आपके साथ मैं हूँ नेहा अंकुर वालिया। आज चर्चा वेस्ट बंगाल चुनाव पर। दरअसल चुनावों से ज्यादा इन दिनों वेस्ट बंगाल में चल रहा प्रचार छाया हुआ है सुर्खियों में। और क्यों छाया हुआ है? क्योंकि ममता दीदी के जो पैंतरे नए नए रोज सामने आ रहे हैं, उसको लेकर खास तौर पर चर्चा का केंद्र बनी हुई है दीदी। और ऐसे में बीजेपी की बौखलाहट भी सामने नजर आ रही है। इसी पर करेंगे हम चर्चा। हमारे साथ मौजूद हैं पॉलिटिकल एक्सपर्ट रविंद्र कुमार जी, साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं जाने माने पत्रकार एसपी त्रिपाठी, वरिष्ठ पत्रकार हमारे वरिष्ठ सहयोगी आर आर पांडे। सबसे पहले रुख करूँगी रविंद्र जी का। रविंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। रविंद्र जी, प्रचार हमेशा से वेस्ट बंगाल का सुर्खियों में रहता है, लेकिन इस बार दीदी जो नए तरह के पैंतरे आजमा रही हैं, साफ दीदी का जो डर है, दीदी की दीदी की जो बौखलाहट है, वो उस प्रचार में नजर आ रही है।
देखिए, ममता बनर्जी एक ही बात के लिए जानी जाती हैं कि वो सिंगल मैन आर्मी है, उनको किसी आदमी की ज़रूरत नहीं है। औरत होके वो जो है कितने लोगों को जो है पटकी दे चुकी हैं चुनाव के मैदान में। अगर हम गिनेंगे तो एक बड़ी किताब बन जाएगी। अब ममता बनर्जी को पता है कि लोगों को, बंगाल के लोगों को क्या चीज़ चाहिए। बंगाल का आदमी जो है एक तरफ तो बुद्धिमान है, अकल का इस्तेमाल करता है, और दूसरी तरफ वो घोर रूप से जो है भावुक होता है। और भावुक और घोर व्यक्ति का इस्तेमाल करना जो है हर आदमी के बस की नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के अमित शाह को मैं मानता हूं कि वो इस बात का इस्तेमाल जो है 10-15 परसेंट कर सकते हैं, लेकिन अगर ममता बनर्जी से उनकी तुलना की जाए तो ममता बनर्जी 99 परसेंट जो है इन दोनों बातों का लगातार इस्तेमाल करती हैं। और इसीलिए उन्होंने सीपीएम जैसी पार्टी जिसके सैंतीस साल राज रहा, उनको जो है धूल चटा दी, कांग्रेस को उन्होंने ख़त्म कर दिया और अपना एक छत्र राज कर लिया।
बिल्कुल वामपंथियों को
और पूरे बंगाल में अगर आप ढूंढेंगे तो ममता बनर्जी अपने को दीदी कहती हैं। दीदी का मतलब है घर की बड़ी बहन, और बड़ी बहन जो है वो सिर्फ कहलाती नहीं है, बल्कि उन्होंने लोगों को यह एहसास कराया है कि देश में दो ही दीदी हुई हैं, एक तो अम्मा होती थी आप देखेंगे तमिलनाडु में, और एक बंगाल में दीदी है जो अब जो है जैसे उम्र के पड़ाव के बावजूद भी दीदी ही कहलाई जाती है। और मोदी जी को भी और अमित शाह को भी बार बार दीदी दीदी कहना पड़ता है। तो आप समझिए कि ममता बनर्जी जानती है कि लोगों की नब्ज़ क्या है, और नब्ज़ यह है कि आप जब प्रचार करें तो लोगों को लगना चाहिए कि हम जो है पीड़ित हैं, हम शोषित हैं, हम गरीब हैं, हम दबले कुछ हैं। और चूँकि उनकी तादाद बंगाल में ज़्यादा है तो ममता बनर्जी अपने को उन्हीं का रिप्रेजेंटेटिव।
सर, तो ये इंजरी कार्ड खेलकर अपनी रैली रोड शो को व्हील चेयर पर करना, ये तो सबको समझ में आता है। लेकिन आप एक बात बताएँ, अब की जो जनता है, जैसा कि आपने कहा कि बंगाल की जनता बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट, दिमाग वाली जनता है, ऐसे में क्या उनको ये पैंतरे समझ नहीं आ रहे होंगे बीजेपी पे, और कहीं ना कहीं इसका फायदा बीजेपी को नहीं मिल रहा होगा?
देखिए, अगर आप कभी बंगाल गए हों तो वहाँ जो नाटक होता है, फिल्म होती है, उसको खेला बोलते हैं।
खेला होवे मतलब नाटक जरूर होगा, उसी में मज़ा आता है। और दीदी का नारा भी है खेला होवे। अब खेल ये हो गया कि चुनाव आयोग इसमें बुरी हालत में फंस गया है। मैं कई बार विज़न लेता हूँ तो लिखता हूँ कुत्ते का कि जो कुत्ता जो है बाई चांस दरवाजे के पीछे फंस जाए, तो ये चुनाव आयोग की हालत हो गई है। चुनाव आयोग ने गलती क्या की कि रात को जो है डीजीपी को बदला, सुबह जो है ममता बनर्जी की सिक्योरिटी में कमी हो गई, शाम को ममता बनर्जी को चोट लग गई।
सर अब तो लेकिन साफ हो गया है कि जितना कुछ अब कोई बाबू वो आयोग का हिस्सा नहीं रहेगा, अब तो ये चीज भी साफ हो गई है। उसके बावजूद भी सर
नहीं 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 नहीं, ये कानून नहीं है। ये कानून है कि वहाँ के मुख्य सचिव को बाबू बना दिया गया और चुनाव आयोग का काम दे दिया, इसलिए वो दो पद एक साथ संभाल रहा है, इसलिए है। अदरवाइज आज भी जो है बाबू ही जो है चुनाव आयोग का जो स्टेट में जो इलेक्शन होता है, मुख्य निर्वाचन अधिकारी जो है वो बाबू ही रहेगा, आईएएस ही रहेगा, आईपीएस ही रहेगा, वो उसमें फ़र्क नहीं आया। लेकिन जहाँ तक ये वाली बात है कि चुनाव आयोग इसमें फालतू में फंस गया और इसलिए पहली बार चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा को बार बार कहना पड़ रहा है कि हमें ज़बरदस्ती घसीटा जा रहा है, ज़बरदस्ती घसीटा जा रहा है। और मैं जब वो सुनील अरोड़ा कहते हैं कि मैं जो है इस तरह मुझे घसीटा जा रहा है, तो मुझे घसीटे राम रंजन गोगोई की याद आ जाती है। वो वही बार बार ये कहता है जी मुझे घट, इतने घटिया आरोप लगाए जा रहे हैं, मुझे घसीटा जा रहा है। तो दिक्कत यह है कि ये जो लोग पद पर रहते हैं, अपनी पद की गरिमा नहीं रखते, इसका फ़ायदा जब दूसरी पार्टी को होता है तब ये बड़ी रिरियाने की हालत में आ जाते हैं और उनका पूरा पर्दाफाश हो जाता है।
सर जैसा कि रविंद्र जी बता रहे थे, वामपंथियों का सुपड़ा साफ किया, कांग्रेस को खत्म किया वेस्ट बंगाल में। दीदी को इस बात का कहें तो एक गुरूर भी है कि मैं इतना दस सालों से जो है मेरे आसपास कोई भटका नहीं है, लेकिन इस बार लग रहा है प्रचार में उनकी बातों में कि बीजेपी का डर उन्हें कहीं ना कहीं सता रहा है।
आ, नहीं देखिए, चुनाव है, चुनाव तो आप जानती हैं कि चुनाव पाँच साल का होता है, पिछले दस सालों में सत्ता में रही हैं, तो डर तो नेता है, वो नेता है, उनको पता है कि हमें किस तरह से अपनी पब्लिक के बारे में जाना है, पब्लिक के बीच में जाना है। और अभी वकील साहब ने कहा कि वहाँ की पब्लिक जो है बहुत भावुक है, तो भावुक में जो तड़का है, वो जो चोट लग गई उनकी, और जिस तरह से उन्होंने आरोप लगाया तुरंत भारतीय जनता पार्टी पर बिना जांच के उस पर उन्होंने आरोप लगाया, तो उस पर बीजेपी भी डर गई कि जिस तरह से सिंपैथी वोट मिल सकता है उनको, उसकी काट के लिए उन्होंने किसको उतारा, एमपीज को उतारे इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी ने, अपनी बीजेपी ने, और उसके बाद जो फिल्म स्टारों को लगा दिया, फिल्म स्टारों को टिकट दिया।
बीजेपी ने, जी जी।
तो इस ये काट को कोशिश हो रही है कि दीदी के जो जो कार्ड खेले जा रहे हैं उसका जवाब कैसे दिया जाए। अमित शाह जी पदयात्रा कर रहे हैं, अमित शाह जी रोड शो कर रहे हैं, तो पूरी ताकत लग गई है। तो जैसे वकील साहब ने अभी कहा कि उनको जो है पटकनी देना आसान नहीं है, ये बात भारतीय जनता पार्टी समझ रही है। और भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से पूरी ताकत लगाई, एक जिस जिस तरह से उनने उनकी पार्टी को तोड़ने की कोशिश की, मतलब सब बड़े से बड़े नेता उसमें आ गए, बहुत से उनके बीजेपी में आ गए, कोई फेस नहीं था, बड़े नेता सब इकट्ठे हो रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी में इकट्ठे हो रहे हैं। तो एक तरह से उनको अब डर तो सता रहा है कि भाई उनके पास वो अकेले रह जाएंगी या वो अकेले रह गई हैं, उनका भतीजा रह गया है। जो लोग वोट, जो लोग वहाँ पर हैं अभी पार्टी में, वो लोग ऐसे लोग हैं जिनका बहुत आधार नहीं है। तो केवल वो ममता बनर्जी को ही उनको पता है कि मुझे ही चुनाव लड़ना है, मेरे पेज पे ही मुझे चुनाव जीतना है, जिताना है पार्टी को। इसके लिए वो देखिए अभी चोट लगी थी, डॉक्टरों ने कहा कि भाई आप मत जाइए, लेकिन व्हील चेयर पर आकर के और, और जी जी
लेकिन व्हील चेयर पर चल दिए। सर, सिंपैथी सिंपैथी वोट इससे बेहतर किस तरह से मिल सकता है, ये तो जग जाहिर है।
जी।
पांडे जी का रुख करेंगे। पांडे जी, दीदी जिस तरह के पैंतरे आजमा रही हैं, उसमें उनकी बौखलाहट और कुछ अगर पत्रकार होने के नाते, एक एक्सपर्ट होने के नाते आपसे जानना चाहें, उनकी बॉडी लैंग्वेज देखकर, उनकी बातें सुनकर आपको क्या लगता है कि दीदी को किस तरह की सुगबुगाहट है जिसके चलते ये सब पर उतारू हो गई हैं वो अब?
देखिए, दीदी ने जल्दीबाजी में पहला पैंतरा यानी पहला दांव उन्होंने खेल दिया था, जो बुरी तरह से एक्सपोज तो हुआ, लेकिन ये कहना कि दीदी का दांव खत्म हो गया है ऐसा नहीं माना जा सकता इसमें। दीदी और बंगाल एक दोनों के सिनानिमस हैं अभी फ़िलहाल जो स्थितियाँ बनी हुई है। और एक तरफ बीजेपी के लोग हैं, तो बीजेपी ने पूरी दांव चलने की कोशिश कर रही है, लेकिन ममता को अभी समझना बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि जैसा कि हमारे सहयोगी ने कहा है कि वहाँ एक भावुकता है और लगाव है। तो दीदी ने अपना काम कर दिया उसी उस समय कि अभी तो शुरुआत भी नहीं हुई कि इस तरह की घटनाएं आ रही है और आगे बम गोले की बात तो अभी हुई नहीं है, अभी वो तो अभी बाकी है। तो चुनाव आयोग इस तरह से फंसा हुआ है, वास्तव में फंसा हुआ है कि इन चीज़ों को कैसे रोका जाए, क्योंकि ये चीज़ें होंगी, क्योंकि चुनाव बंगाल का चुनाव इसीलिए जाना जाता है और आगे भी ये स्थितियाँ बनेगी। लेकिन बीजेपी के लिए ये चुनाव बिल्कुल आसान नहीं होगा। जिस तरह से एक हवा बनाई जा रही है कि प्रधानमंत्री चले गए और अमित शाह चले गए, जेपी नड्डा जी चले गए, क्योंकि पहले शुरुआत इन लोगों ने की थी। वैसे नड्डा पे हमला हुआ और सबका हमला, तो हमले की शुरुआत हमले से हुआ, तो दीदी ने उसको बहुत ही एक छोटा से छोटा सा सेवखा देके उसका काट किया है। आगे अभी स्थितियां बनेंगी और निश्चित तौर पर यह चुनाव बहुत आसान नहीं होने जा रहा है बीजेपी के लिए भी।
जी, तो जो पैंतरा दीदी ने खेला सर, जैसा कि हमने देखा कि इंजरी को चाहे उन्होंने पैंतरा बनाया, आरोप बीजेपी पे लगाए गए, ऐसे में आपको नहीं लगता कि पब्लिक अब इतनी सतर्क है, पब्लिक अब इतनी समझदार है कि वो इन पैंतरेबाजियों को जानती है, जिसके चलते बीजेपी को कहीं ना कहीं इसका फायदा मिलेगा? क्योंकि अब सुपड़ा सबका साफ है, आमने सामने दीदी और बीजेपी।
बयालीस दिन चुनाव चलने हैं, क्योंकि आज हम जिस दिन बात कर रहे हैं पंद्रह तारीख है, तेरह दिन इस महीने के हैं और बाकी जो उनतीस दिन हैं वो अगले महीने के हैं। बयालीस दिन चुनाव प्रचार होना है, एक दिन में तीन खबरें बन सकती हैं। तीन खबरें में अगर ममता बनर्जी बयालीस दिन सुर्खियां ले गईं, बयालीस सुर्खियां ममता बनर्जी के नाम गईं, तो आप मैं कहूँगा कि ममता बनर्जी जीती है। राजनीति भावुकता का खेल जरूर है, लेकिन ये शतरंज की तरह खेलना पड़ता है।
और शतरंज में आपको पता होना चाहिए कि आपका प्यादा कब पिटेगा और आपको दूसरे का वजीर कब पीटना है या दूसरे के बादशाह को कब मात देनी है।
लेकिन सर, समीकरण को बदलने में, समीकरण को उथल-पुथल करने में भी बीजेपी पीछे नहीं हट रही है, जैसा कि सर बता रहे हैं और बात चल रही है कि एमपीओ तक को विधानसभा चुनाव में उतार दिया गया है। तो सर, ये अपनी तरफ से कोशिश बीजेपी की भी कम नहीं है।
बीजेपी तो दिल जान से चली चल रही है, लेकिन बीजेपी की राजनीति जो है वो भावुकता की नहीं है, उसकी धर्म की राजनीति है, पैसे की राजनीति है, गुंडागर्दी की राजनीति है। और बीजेपी को अगर जीतना है तो ईडी, एनआईए और सीबीआई और चुनाव आयोग और जय श्री राम, ये सब जो है बीजेपी को चुनाने जिताने में लगेंगे। लेकिन मेरा ये मानना है कि बीजेपी आज भी बंगाल में तीसरे नंबर की पार्टी रहेगी, दूसरे नंबर की भी नहीं रहेगी। ये मेरा मानना है, क्योंकि बीजेपी को वहाँ का आदमी पसंद नहीं करता।
सर, दूसरे नंबर की पार्टी कौन है?
दूसरे नंबर पे सीपीएम, सीपीआई और कांग्रेस।
यानी कि आप कह रहे हैं कि वामपंथी भी आगे निकल जाएँगे अब।
आप ये समझिए कि 2019 के चुनाव में जो बीजेपी जीती है वो इसलिए जीती क्योंकि वामपंथ और कांग्रेस का वोट जो है वो बीजेपी को शिफ्ट हो गया था, क्योंकि लोग ममता बनर्जी को हराना चाहते थे और उन्होंने तय किया था ममता को हराना है और हराने के लिए उनका वोट शिफ्ट हो गया। लेकिन अब उनका वोट अभी जो उन्होंने रैली की 9 मार्च को, वो वापस आया।
सर, मैं सर की बात से सहमत नहीं हूं, लेकिन आप कितना सहमत है सर की बात से?
आ, नहीं देखिए, ओवैसी जैसे सरीखे लोगों का पॉलिटिक्स में आना और बीजेपी का अपना जो कार्ड है उसको खेलना, ये निश्चित तौर पे चुनाव टफ है अभी, इसमें कहीं दो मत नहीं है कि चुनाव टफ नहीं है, लेकिन बीजेपी बहुत ही सचेत होकर बहुत ही सजगता से वॉच कर रही है और उसके अकॉर्डिंगली अपने तुरुप के पत्ते चलने की कोशिश कर रही है, ताकि वो संभल संभल के देखे कि भाई कैसे उसको करना है। और बीजेपी की कोशिश है कि इस बार एन किन प्रकार न वो वेस्ट बंगाल चाहिए बीजेपी को, क्योंकि बहुत सारे मुद्दे हैं जिसको पार्लियामेंट में लेके और इम्प्लीमेंट कराना है, और बीजेपी उस पर हिंदू कार्ड तो इनका मुख्य है ही, फिर रोहिंग्या का हो गया, फिर और सारे मुद्दे हैं, मुसलमानों के मुद्दे हैं, उसको एक टेरर बैठा के, एक डर बैठा के और वो चीज़ें आएंगी। बीजेपी अभी कोशिश कर रही है और निश्चित तौर पे इतना नहीं है जितना कि हमारे सहयोगी ने बताया है, ये फाइट है, बहुत ही तगड़ा फाइट है, लेकिन निश्चित तौर पे ये किसी भी तरह अभी झुक सकता है, अभी बहुत टाइम है।
सर, अगर मैं बात करूं, मुझे आमने सामने दीदी और बीजेपी नजर आते हैं। सर, सर ने कहा कि तीसरे नंबर पर आएगी बीजेपी। सर, कितना सहमत आप सर की बात से नजर आ रहे हैं?
नहीं, मैं आपसे सहमत हूँ। मैं आपसे इसलिए सहमत हूँ कि लड़ाई जो है बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस में हो रही है। उनके नेताओं के न कहीं कहीं नहीं कहीं नहीं देखा।
सर, प्रचार में भी कहीं नजर दूर दूर तक उनकी बात नहीं होती है, और दलों की जिनकी बात कर रहे हैं सर, उनकी कहीं बात नहीं होती है।
नहीं, आपस में आपस में देखिए ना, नहीं आपस में देखिए कि कांग्रेस किसके खिलाफ लड़ रही है, तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ लड़ रही है। कांग्रेस जो है तृणमूल का जितना क्रिटिसाइज बीजेपी ने नहीं किया ममता बनर्जी को, उतना कांग्रेस ने कर दिया। और उसके बाद जब थोड़ा सा संभली तो यहाँ के नेता, दिल्ली के नेता सब कह रहे नहीं, उन, उनका जो है वहाँ का जो नेता है, अध्यक्ष लीडर पोजीशन है यहाँ पे दिल्ली में रंजन चौधरी जी, तो कह रहे नहीं उनका अधीर रंजन चौधरी का बयान अलग है, उनका बयान इंडिविजुअल है। तो आप देखिए ना कि आपस में ही लड़ रहे हैं। तो वहाँ तो सीपीएम और कांग्रेस कहीं लड़ती हुई दिखाई नहीं दे रही है। लड़ाई, असली लड़ाई जो है बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस के बीच में।
नेहा जी, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि इसमें जैसे ये माना जा रहा है कि तृणमूल के तृणमूल में एक पतझड़ आ गई है और सारे नेता निकल के बीजेपी में आ रहे हैं, तो ऐसा नहीं माना जा सकता कि अगर सारे नेता आ रहे हैं तो तो तृणमूल बिल्कुल खाली हो जाए और जो सेंटिमेंट्स हैं वो सीधे इन नेताओं के साथ आ जाए।
बीजेपी में जा रहे हैं जी। जी बिल्कुल।
ये भी ये भी काफ़ी हद तक है कि हो सकता है कि बीजेपी को नुकसान भी उठाना पड़े वैसे भी, क्योंकि पार्टी में फिर ये भीतर घात होने की संभावनाएं बढ़ जाती है ऐसे में।
जी।
नहीं, राजनीति में आप जानती हैं, राजनीति में एक कहावत है ना कि जब वो कब नाव जब डूबने लगती है ना तो चूहे पहले भाग जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये कहानी ये कहानी ये बताती है कि तृणमूल कांग्रेस में जिस तरह से, चाहे ईडी का मामला हो चाहे सीबीआई का मामला हो, जिस तरह से उसमें भगदड़ मची है, इसके मतलब यह है कि कुछ ठीक नहीं हो रहा है तृणमूल कांग्रेस में। और ये वहाँ की जनता भी जानती है और ये जो है बीजेपी इस मुद्दे को उठाएगी भी। और बीजेपी के पास जो है, जैसे पहले उसके पास कोई फेस नहीं था, पहले जो बड़े नेता थे बाबुल सुप्रियो वगैरह जो है वो बहुत बड़े जनाधार वाले नेता थे, तो वो नहीं, नहीं, नहीं थे। अब जो बड़े नेता आए हैं उनके पास, वो उन लोगों की वहाँ पर पहुँच है बहुत ज़बरदस्त, और उसको इस तरह से कह देना कि खारिज कर देना कि जो नहीं हो पाएगा, ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि ये स्थानीय चुनाव है। बीजेपी का एमएलए का जो चुनाव होता है उसमें इंडिविजुअल पर्सनालिटी भी काम करती है।
जी।
तो शुभेंदु अधिकारी को देखिए, उनके शिशिर अधिकारी, उनके फादर, उनके फादर शिशिर अधिकारी।
लेकिन सर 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 ने ये बात ज़रूर कही कि बीजेपी को इसका नुकसान भी हो सकता है, लेकिन जैसे ही जिस तादाद में अचानक से सबका आना शुरू बीजेपी में हुआ था, उस लिहाज से कहा जा रहा था कि अब माने चाहे ना माने कि बीजेपी जीती हुई पार्टी है वेस्ट बंगाल में, जिस तादाद में इन लोगों की शिफ्टिंग चल रही थी और उसके बाद दीदी भी कहीं ना कहीं घबरा गई थी।
जी वो तो है, अभी घबराहट तो अभी भी है, लेकिन मैं ये आपसे कह रहा हूँ कि अभी आठ चरणों में चुनाव होने हैं, अभी शुरुआत हुई है प्रचार की। अभी वकील साहब ने कहा कि मुद्दे रोज वहाँ कुछ न कुछ बनेंगे, क्या-क्या मुद्दे, जैसे अभी एक चोट उनको लग गई, एक इशू बन गया, ये पता चला कि इमोशनल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा पब्लिक, जिसको दीदी को जो है हो सकता है कि सिंपैथी दे दे। अब ये कहना बात की बात है कि होगा, हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, लेकिन जिस तरह से ममता जी ने उसको एक्सप्लोर किया है कि उन्होंने कहा कि जो है हम देश प्रदेश को बचाना चाहते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री को उन्होंने तानाशाह कहा। तानाशाह और लोकतंत्र को बचाने के लिए मैं अपनी पीड़ा को, डॉक्टरों ने मना किया था, लेकिन सबसे बड़ी पीड़ा इसे बचाना कि इनको बचाना है, तानाशाह से बचाना है।
भाई देखिए, भाई बीजेपी बीजेपी को सुनिए, बीजेपी को और तृणमूल कांग्रेस को भी अपने तर्कस में कम से कम आठ बाण तो रखने ही पड़ेंगे, क्योंकि आठ चरण के चुनाव हैं और हर चुनाव में अगर एक एक पैंतरा चला जाए तो तो भी आठ तो चाहिए ही चाहिए।
Sir but but sir sir
अब वो कौन से पैंतरे हो रहे हैं ये देखने वाली बात है इसमें।
सर दस साल भले ही दीदी ने राज किया हो वेस्ट बंगाल पर, लेकिन कहीं ना कहीं करप्शन और गुंडागर्दी का जो पूरा का पूरा मामला रहा है वो पूरी तरह से छाया रहा है।
बिल्कुल बनेगा,
ऐसे में उसका वो इशू बनेगा और ऐसे में क्या नहीं लगता आपको कि इस बार फिर से चेंज जो है वो मुमकिन हो?
नहीं वो इशू बनेगा।
नहीं नहीं देखिए, एंटी इनकम्बेंसीज का तो असर तो होता ही होता है। दूसरी, बीजेपी वहाँ पे पूरी जोर शोर लगा दी है। तीसरी जो समीकरण वहाँ से बन रहा है कि तृणमूल कांग्रेस से नेताओं का इधर आना। अब सब कुछ इस पे डिपेंड करता है कि बंगाल का सेंटिमेंट्स किसके साथ जा रहा है।
नहीं, लोकसभा में अठारह सीटें उनको मिली हैं, लोकसभा में अठारह
सर, लेकिन बीजेपी बीजेपी काफी ओवर कॉन्फिडेंस नजर आ रही है इस बार, अगर हम बंगाल चुनाव की बात करें।
नहीं नहीं, देखिए ये चुनाव में जो उनको पता है, बड़े नेता सबको पता है कि
क्या लगता है सर आपको? सर भले ही अपनी ताकत पूरी झोंक रहे हैं, लेकिन उन्हें कहीं ना कहीं इस बात का आभास है कि हमें फायदा कहीं ना मिलेगा।
नहीं पूरी नहीं, उन्होंने आप देखिए उन्होंने काम किया, जैसे एक मुट्ठी चावल उन्होंने शुरू किया, अभियान शुरू किया जनवरी से ही, जब से चुनाव, उन्होंने चुनाव की घोषणा के पहले पूरी तैयारी कर ली, पूरी ताकत लगा दी, सारे आरएसएस लगा हुआ, पूरी ताकत लगाए हुए, तो उन्होंने उन्होंने उनको लग रहा था कि हमको बिहार के बाद जो है वेस्ट बंगाल चुनाव जीतना ही जिताना है, जीतना है। इस ताकत के साथ उन्होंने, जैसे वकील साहब ने कहा, एजेंडे के तहत मूछ के सवाल बन गए।
सर मूछ का सवाल बन गया है सर, मूछ का सवाल बन गया बीजेपी के लिए। तो जैसा कि रविंद्र जी से जब बात हो रही थी, उनका कहा, उन्होंने कहा कि तीसरे नंबर की पार्टी के तौर पर देख रहे हैं वो, पहले नंबर पर टीएमसी रहेगी, दूसरे नंबर पर वामपंथी दोबारा लौट कर आएंगे, वहीं तीसरे नंबर पर बीजेपी को देखते हैं। लेकिन जिस तरह का वहां पर समीकरण नजर आ रहा है, ये तो आने वाला जब आठ चरण के चुनाव हो, जब आठ चरण का मतदान हो जाएगा और उसके नतीजे आएंगे, ये तो तभी साफ हो पाएगा। लेकिन इस समय हम ये कह सकते हैं कि जो प्रचार की राजनीति चल रही है बंगाल में, वो अपने आप में लोगों को बहुत आकर्षित कर रही है। तो फिलहाल हमारे साथ इस चर्चा में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए ABNN के साथ।